हेलो गाइस, मैं हूं सौरभ और computer assist channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप भी ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं कि आप अपना pendrive जब computer पे कनेक्ट करते हैं तो आपको सिर्फ एक आवाज़ सुनने को मिलता है, लेकिन आपका जो pendrive है वो computer पे शो नहीं हो रहा है। तो मैं इस वीडियो में इसी के रिगार्डिंग कुछ सॉल्यूशंस बताने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए देखते हैं इनका सॉल्यूशन क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं मेरा जो pendrive है यहाँ पे कनेक्ट कर लिया, लेकिन यहाँ पे मेरा कोई भी pendrive यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं जो स्टेप्स बता रहा हूँ ये करने से पहले आप अपना जो pendrive है वो दूसरे पोर्ट में डाल के एक बार चेक कर लेना। तो चलिए चलते हैं हमारा स्टेप नंबर वन पे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको जाना है डेस्कटॉप पे। डेस्कटॉप पे जाने के बाद यहाँ पे जो दिस पीसी या फिर माई computer है उसके ऊपर करना है आपको राइट क्लिक। फिर यहाँ पे आपको मैनेज का ऑप्शन शो होगा, यहाँ पे आपको करना है क्लिक। देन यहाँ पे आपका जो कंप्यूटर मैनेजमेंट विंडो है वो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको से यहाँ पे डिस्क मैनेजमेंट पे क्लिक करना है। तो डिस्क मैनेजमेंट पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे दो डिस्क शो हो रहा है, एक जो है मेरा हार्ड ड्राइव और ये है मेरा pendrive. लेकिन ये जो pendrive है ये वहाँ पे शो नहीं हो रहा है। तो इसके लिए क्या करना है आपको, इसके ऊपर करना है आपको राइट क्लिक। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन है change drive letter and paths, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पे आपको ऐड का एक ऑप्शन शो होगा, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे कोई भी एक ड्राइव लेटर, कोई भी आप यहाँ पे ई सिलेक्ट है, आप कोई भी ड्राइव लेटर सिलेक्ट करके इसके ऊपर ओके दबाना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो मेरा pendrive है वो डिटेक्ट हो गया। तो इसके ऊपर बस क्लिक कर देना है और यहाँ पे स्कैन एंड फिक्स का जो ऑप्शन है ये ज़रूर करना दोस्तों, जो यहाँ पे स्कैन एंड फिक्स है इसके ऊपर क्लिक करना है आपको। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि रिपेयर ड्राइव का ऑप्शन आ रहा है, तो इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे हो चुका है, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेरा यूएसबी है ड्राइव है वो डिटेक्ट हो चुका है। आप यहाँ पे जाके भी देख सकते हैं।
तो देख सकते हैं मेरा जो यूएसबी ड्राइव है, मेरा pendrive जो है वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो अगर ये ट्रिक आप पे काम नहीं करता तो आप स्टेप टू फॉलो करना। तो इसके लिए क्या करना है, इसके लिए आपको अगेन यहाँ पे जो दिस पीसी है, दिस पीसी के ऊपर राइट क्लिक करना है और अगेन आपको मैनेज पे क्लिक करना है। मैनेज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्त आप देख सकते हैं यहाँ पे जो डिवाइस मैनेजर का ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको करना है व्यू के ऑप्शन पे क्लिक, और व्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको शो हिडन डिवाइसेस पे क्लिक करना है और आपको यहाँ से बिल्कुल नीचे चले जाना है। तो यहाँ पे आप एक ऑप्शन देख सकते हैं यूनिवर्सल सीरियल बस कंट्रोलर, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको कुछ मास स्टोरेज डिवाइस शो होगा। तो ये जितना सारा मास स्टोरेज डिवाइस है आपको क्या करना है, इसके ऊपर बस राइट क्लिक करना है और यहाँ पे अनइंस्टॉल डिवाइस पे क्लिक क्लिक कर देना है। जितने सारे हैं ऐसे एक एक करके आपको अनइंस्टॉल कर देना है। तो यहाँ पे मेरा दो है तो इसको मैंने कर दिया अनइंस्टॉल। ये करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंजेस, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करते ही देख सकते हैं यहाँ पे जो यूएसबी डिवाइस है वो डिटेक्ट हो जाएगा। अगर नहीं हुआ तो आप अपना जो computer है वो एक बार रिस्टार्ट कर लेना। तो अगर इससे भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता तब स्टेप थ्री फॉलो कर लेना। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको खोल लेना है अपना कमांड प्रॉम्प्ट। तो कमांड प्रॉम्प्ट खोलने का दो तरीका है। आप यहाँ पे आपका जो विंडोज़ का आइकॉन रहता है इसके ऊपर आपको करना है राइट क्लिक। तो राइट क्लिक करते ही आप देख सकते हैं ये कमांड प्रॉम्प्ट का यहाँ पे दो ऑप्शन हो रहा है। जो फर्स्ट वाला है वो नॉर्मल कमांड प्रॉम्प्ट के लिए है और वो जो कमांड प्रॉम्प्ट एडमिन है ये एडमिनिस्ट्रेटर कमांड प्रॉम्प्ट है। तो आपको खोल लेना है एडमिनिस्ट्रेटर कमांड प्रॉम्प्ट। तो आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और अगर यहाँ पे यहाँ पे राइट क्लिक करने के बाद आपका अगर कमांड प्रॉम्प्ट यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, इसकी जगह आपको अगर पावर सेल शो हो रहा है, तो आपको क्या करना है, आपको बस अपना जो टास्क बार है उसके ऊपर कर देना है राइट क्लिक और यहाँ पे टास्क बार का एक सेटिंग रहेगा उसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके ऊपर क्लिक करके ये अगर ऑन रहे replace command prompt with Windows PowerShell, तो इसको आपको ऑफ कर देना है। जैसे मेरे केस में ये ऑफ है इसीलिए वहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट शो हो रहा है।
और इसके जो दूसरा तरीका है एक्सेस करने का वो है, यहाँ पे आपका जो सर्च का आइकॉन रहता है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है और आपको टाइप करना है सी एम डी। तो यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट आ जाएगा। तो इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है, राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक करना है और इसको येस कर देना है। तो उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको टाइप करना है डिस्क पार्ट और एंटर दबाना है। देन यहाँ पे टाइप करना है लिस्ट डिस्क। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो डिस्क, यहाँ पे दो डिस्क हो रहे हैं। जो डिस्क जीरो है वो मेरा हार्ड ड्राइव है, जो डिस्क वन है वो मेरा pendrive है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना दोस्तों, ये स्टेप आप अगर करने जाते हो तो आपका जो pendrive का डेटा है वो सारे लॉस हो जाएंगे, तो वो चीज़ ध्यान रखना। तो आपको सिलेक्ट करना है डिस्क वन, तो इसके लिए टाइप करना है सिलेक्ट डिस्क स्पेस वन और इसके बाद एंटर दबाना है। देन उसके बाद आपको टाइप करना है क्लीन और एंटर दबाना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे सक्सीडेड का एक मैसेज आया है। आप इसको as a primary partition mark करना है, तो उसके लिए आपको टाइप करना है क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी और इस, इसके बाद एंटर दबाना है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, फॉर्मेट करना है इसको। फॉर्मेट करने के लिए आपको टाइप करना है format F S equal to fat thirty two और उसके बाद टाइप करना है क्विक। ये टाइप करने के बाद आपको एंटर दबाना है, तो आपका जो pendrive है वो फॉर्मेट हो जाएगा। फॉर्मेट होने के बाद आपको टाइप करना है एक्टिव और एंटर दबाना है। तो देख सकते हैं ये स्टेप कंप्लीट हो गए। अब आपको क्या करना है, आपको टाइप करना है असाइन। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो यूएसबी ड्राइव है वो डिटेक्ट हो गया है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये तीन स्टेप जो मैंने बताया इससे आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं।